नमस्कार, जय हिंद, भारत माता की जय। मैं हूं Barunbabul और आपने देखना शुरू कर दिया है GS NEWS LIVE ANCHOR CHAT। आज के इस LIVE ANCHOR CHAT में जुड़ रहे सभी पाठकों, दर्शकों, श्रोताओं का मैं Barunbabul हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आइए सर्वप्रथम कुछ वक्त दे दें अपने पाठकों के लिए ताकि सभी लोग जुड़ जाएं। फिर आज एक अलग विषय पर चर्चा होगी और आपके साथ चर्चा करेंगे। और सबसे पहले तो कुछ वक्त दे दें अपने सभी पाठकों, दर्शकों को ताकि सभी लोग जुड़ जाएं। इसके बाद आपसे चर्चा करेंगे। पहला कमेंट आ चुका है, राजा बाबू वेलकम, स्वागत है। सबों को शुभ संध्या, गुड इवनिंग। जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं सबों का मैं सबों को नमस्कार करता हूं, सबों को गुड इवनिंग। और जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं आपसे निवेदन होगा कि वीडियो को जरूर शेयर करें। आज का जो वार्तालाप का विषय है ना, ये कहीं ना कहीं आपको एक जरूर झकझोर देगा। यानी अगर आप आज के इस वीडियो में बने रहेंगे और अपनी चर्चा करेंगे और आप भी अपने दिल की बात लिखेंगे तो आपको लगेगा कि नहीं, निश्चित रूप से कुछ समय, चाहे वो दिन में हो, सप्ताह में हो या फिर महीने में हो, कुछ समय या छह महीने में हो, हमें उस पर उसके लिए जरूर देना चाहिए जिसके बदौलत हमारा यह संस्कार कहिए इसका निर्माण हुआ है, हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता। और इसमें जो एक बहुत बड़ी चीज है ना, वो पता है क्या है? वो है जहां से हम जुड़े हुए हैं। जी हां, सबसे पहले मैं चाहूंगा कि थोड़ा बहुत दिन हो गया आप लोगों से सिर्फ बात करते करते, आज सोचता हूं मैं अलग-अलग रूप में आपको कुछ कुछ जो है मैं आपको अपने उस समय में आपको लेकर चलता हूं जब आपके साथ वह दृश्य होता था। हिंदी कैलेंडर के, के अनुसार बात नहीं करेंगे, आज इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार बात करेंगे। जनवरी का महीना ठंडा वाला समय, मैं लंबा नहीं खींचूंगा लेकिन मैं आपको पहले जानकारी दे दूं कि जनवरी का माह थोड़ा सर्दी वाला, ठंडा वाला माहौल। क्या याद है ना, जनवरी में एक बहुत ही रोमांच भरा पर्व। जी हां, समझ तो गए होंगे, जनवरी में अपना जो है लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ अपना लोक पर्व याद आया? अरे भाई, मकर संक्रांति। जी हां, मकर संक्रांति, दही चूड़ा तिलवा वाला पर्व तो याद ही होगा।
दही चूड़ा तिलवा वाला पर्व कि दही चूड़ा तिलवा खाएँगे अब पूरा साल मनाएँगे, ठीक है। तो आज का जो विषय है ना वो इसी तरह का है। कहीं ना कहीं हम अब अपने अतीत को भूलते जा रहे हैं। धीरे धीरे लोक संस्कृति, लोक गीत और लोक पर्व धीरे धीरे विलुप्त तो होता जा रहा है। लेकिन मैं इसे पूर्ण रूपेण नहीं कहूँगा। अगर कुछ अंश भी है ना तो वो आपके दिल में जिंदा है, आपके धड़कन में है, बिल्कुल आपके दिल और धड़कन में है। क्यों याद है ना, एक सिरे से अगर आप शुरू करें, एक सिरे से, तो आपको याद होगा कि शुरुआती जैसे बच्चे का जन्म होता है तो वहीं से शुरू होता है, सोहर से हमारी लोकगीत सोहर के रूप में प्रस्तुत होती है। कहते हैं कि परिवार का सबसे खुशनुमा और सबसे सुंदर समय होता है जब बच्चे का किलकारी आता है, उसी समय से याद है ना, जुग जुग जिया, जुग जुग जिया सु ललनमा, उतना तो मुझे आता नहीं है कि भाग जागल हो ललना लाल होई है, फुलवा के भीतर मनवा में आस लागल हो। यानी एक बच्चे के जन्म से शुरू होता है, क्यों सबों को याद है। फिर जनवरी समाप्त होता है, और मैं इसलिए दोनों को एक साथ लेकर चल रहा हूँ क्योंकि आपको भी मजा आएगा। तो जनवरी से ही शुरू हो जाता है कि हमारा अपना त्योहार आ जाता है। भाई हम दुनिया के किसी भी कोने में रहेंगे ना, हमारा जो अपना लोकगीत है, लोक संगीत है, लोक संस्कृति है, वो समाप्त नहीं होगा, क्योंकि जब जब कोई उसको जरा सा उंगली करेगा तो हमको याद आ जाएगा। आपको पता होना चाहिए कि विश्व भर का सुप्रसिद्ध त्योहार है जो बिहार का है, सबों को याद होगा। उग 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 हो सूरज देव भैले अरगिया के बेर। तो छठ का गीत आने के साथ एक शरीर में कंपन्नता आ जाती है। क्यों? क्योंकि हम उस पर्व से, त्योहार से हम जुड़े हुए हैं। क्यों? अगर कहीं भोपू में एक गाना बजता हुआ सुनाई दे आपको, राम जी से पूछे जनकपुर के नारी, बता द बबुआ, हो बता द बबुआ, लोगवा देत काहे गाली, बता द बबुआ। अब ये गाना सुनने के बाद ही आपके शरीर में एक ऊर्जा आ जाता होगा। मुझे लगता है एक शादी विवाह का फीलिंग आ जाता है, आता है ना? नहीं, एक मतलब एक फीलिंग आ जाता है, लगता है कि सचमुच विवाह के समय में चले गए, हमारी वो चीजें आ गई।
एक बचपन में हम लोग ये गीत गाते थे। देखिए इसमें गाने में भी आपको थोड़ा सा लोकगीत का मजा आएगा कि सतुआ खेसारी वाला थोड़ा सा निमक डाला, सतुए ने ले ली मेरी जान, हाय रे मैं तेरे कुर्बान, लाया बाजार से तुझको रुपया दो चार देके, थाली में रखा तुझको लोटा में पानी लेके, बेग लोटा में पानी लेके, बेगूसराय बाजार का सारा आम का अचार लेके, अब प्याज वो नासिक वाला खाने में अच्छा होगा, प्याज ने लू से बचा ली मेरी जान, हाय रे मैं तेरे कुर्बान। अरे मैं, मैं कोई गायक नहीं हूं, मुझे आज पता नहीं क्यों खल, एक खलबली मची हुई है आप लोगों के बीच विभिन्न प्रकार के। आपको, आपने भी सुना होगा जब ग्रामीण क्षेत्रों में, जब अब शहर में भी जो गांव के लोग रहते हैं, जब कोई शादी विवाह जनौ उप, का समय आता है तो एक झूमर होता है, सबों को याद होगा। एक गाना बहुत ही फेमस गाना है, शायद आपने भी सुना होगा, भागलपुर के गलिया साकर गलिया छे हे ननदो, भागलपुर के गलिया साकर गलिया छे हे ननदो। वही मतलब एक ननद और भौजाई के बीच में एक वार्तालाप हो रहा है, दोनों दोनों को चिढ़ा रहा है, मतलब चिढ़ा रही है, ननद चिढ़ा रही है भौजाई को, भौजाई सुना रही है ननद को। अब पता है यही जो हंसी आनंद और प्यार मोहब्बत है, यह जुड़ा हुआ है हमारे लोक संस्कृति से, कि हमारा जो आने के साथ वेलकम है, पानी देना, चाय देना, यह हमारे संस्कृति और सभ्यता में है। आजकल के बच्चे भले उसे नहीं समझे, लेकिन आप अगर समझ रहे हैं ना तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आज उसी पर चर्चा करेंगे। बहुत सारा हमारे पास है कि मकर संक्रांति होता है, उसके बाद तो पर्व आगे बढ़ता है, शिवरात्रि सबके बाद आगे चलते हैं, होली तो सबको ही जानते होंगे, होली में तो पूर्ण रूप से लोकगीत ही चलता है, जोगीरा चलता है। क्या जोगीरा हमारे लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ है, एकदम बिल्कुल एक से बढ़कर एक जोगीरा लोग गाते हैं। वसंत फुहार का भी जीएस पर प्रतियोगिता होता है। आ इसके बाद जस्ट दूसरे दिन, आपको भी शायद याद होगा, होली बीतता है कि दूसरे दिन ही एक डोरा का त्योहार आता है। यह हमारा लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ है। डोरा में सप्ताह बिपता माई का कथा होता है और महिलाएं जो है वो हाथ में डोरा बांधती हैं और उसके बाद उस डोरे को रखती हैं कि कोई शुभ कार्य होगा, किन्हीं का मड़वा निर्माण होगा या इस तरह का कुछ होगा, उसमें उपयोग करेंगे। तो निश्चित रूप से लोक संस्कृति, लोकगीत, लोक नृत्य आज तक सबों के दिलों में विराजमान है। बिहार का आपने गीत बहुत सारा सुना होगा, लोकगीत।
बिल्कुल सुना होगा। अरे नहीं सुना है भाई, एक फेमस है हमारा, हमारा जो है झिझिया काफी विश्व प्रसिद्ध है, ना सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों में भी प्रस्तुत होती है झिझिया। तोहरे भरोसे बरहम बाबा झिझरी बने लिए हो, हो बरहम बाबा झिझरी बने लिए हो, बरहम बाबा झिझरी पर होई है। मुझे तो उतना अच्छा से गीत आता नहीं है, मैं तो बस गुनगुना रहा हूं आप लोगों के बीच। हाँ अच्छा, अपना भाषा में जाट जाटिन भूल गए क्या? अरे टिकवा जब जब मंगलियो रे जट्टा, टिकवा काहे न लाया रे, अरे टिकवा जब जब मंगलियो रे जट्टा। देखिए गाना अगर गलत हो तो मैं क्षमा चाहता हूं, मेरा काम है सिर्फ उस समय को लाने का, मुझे गाना नहीं आता है, मैं तो न्यूज एंकर हूं, तो न्यूज न्यूज पढ़ने के लिए। कि टिकवा जब जब मंगलियो रे जट्टा, टिकवा काहे न लाया रे, अरे बाली उमरिया रे जट्टा, सौंसे गांव घुमाया रे जी। तो ये जट, जाट जाटिन जो नृत्य है, लोक नृत्य है, लोक संस्कृत संगीत है, यह हमारे लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ है। उसी पर आगे बढ़े, सती बिहुला, बिल्कुल बिहुला की धरती है नौगछिया, कर्ण की धरती है भागलपुर, जिसके बारे में आप विस्तार रूप से जान सकते हैं। महिलाओं के लिए एक त्योहार होता है जो अपने पुत्र के लिए व्रत करती हैं, पुत्रिका, पुत्री और पुत्री, मतलब पुत्र और पुत्री के लिए करती हैं, निर्जला निर्जला रहकर। शायद आप लोगों को नाम पता होगा। महिलाओं का एक त्योहार होता है प्रत्येक वर्ष, जो अपने बच्चों के लिए वो निर्जला रहकर, बिना पानी का रहकर व्रत कर पूजा पाठ करती हैं। आपके भी कमेंट पढ़ लेंगे, थोड़ा सा अपने चर्चा तो हो जाने दीजिए। याद होगा ना सबों को? अरे भाई जितिया का पर्व सबों को लग रहा है ध्यान में नहीं आ रहा होगा। जितिया का पर्व एक महिला जो एक बार कर लें, पूरे जन्म त्योहार जब तक वो जिंदा रहती हैं तब तक वो व्रत करती हैं। अच्छा, सतुवानी पर भूल जाएंगे तो गड़बड़न हो जाएगा। बगाटे वाला, बगाटे कौन सा त्योहार? सतुवानी पर्व है, अप्रैल महीने में आता ना, बैसाख में, बिल्कुल। और उसमें जो है सत्तू चलता है। तो अलग अलग चीज, मैं सिर्फ कर्मा धर्मा भाई बहनों का त्योहार, रक्षाबंधन तो पूरा हिंदुस्तान जानता है, वर्ल्ड लेवल पर जानता है, लेकिन कर्मा धर्मा त्योहार जो आज भी हमारे लोक संस्कृति को बतलाता है कि एक बहन को एक पोखर पार कराता है भाई और कहता है कि बहन अगर तुम्हारे साथ किसी तरह की दिक्कत होगी, कोई संकट आएगा, तो यह भाई तुम्हारा उसे पार कराएगा। वह जिम्मेवारी लेता है। बहन भी प्रार्थना करती है कि भाई तुम मुझे हर संकट में मेरा साथ देना। कर्मा धर्मा का त्योहार इसी पर तो है। उसी में कहानी बताया जाता है कि दोनों भाई था, करम धर्म दो भाई रहे, सुनना है वो किस्सा जी। तो आज भी लोक संस्कृति, लोक संगीत जिंदा है आपके दिल और दिमाग में, हमारे दिल और दिमाग में, धड़कन में भी है।
एक विशेष रूप से मैं आप लोगों के बीच चर्चा करूं। आपको भी पता है कि सनातन धर्म में कई पर्व त्योहार होते हैं, होते हैं ना। बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि लिखें कि नहीं लिखें, पता नहीं, आज कहीं कह दे हमको भी एगो गीत गा दीजिए तो हम फेरा में पड़ जाएंगे। अरे भैया, गीत आपको नहीं कहेंगे, आप हमारा साथ दें। आपको लगे कि नहीं मुझे, मैं दिल्ली में हूं, मैं बॉम्बे में हूं, मैं जयपुर में हूं, मैं मद्रास में हूं, मैं अलग अलग जगह पर हूं, और आज पता नहीं Barunbabul जो कह रहा है ना, वो मेरे दिल की आवाज। ललन झा जी जुड़े हुए हैं, हर दिन जुड़ते हैं, उन्हें लग रहा होगा कि आज बगाटे बहुत दिन के बाद सुनने को मिला। लटेर लेना है, गुड्डी उड़ाना है, पतंगबाजी। अभी के बाहर के लोग पतंग को यूं हाथ से डोरी खींचकर उड़ाते हैं, हमारे यहां अपने बिहार में उसको क्या बोलते हैं, लटेर। क्यों? तो कहीं ना कहीं अपना वह समय याद आता है, वह त्योहार याद आता है। इस बार मैंने जो है एक उसी समय में, सतुआनी पर्व के समय में मैंने एक वीडियो बनाया था, यूट्यूब पर भी काफी लोगों ने देखा, फेसबुक पर भी बहुत लोगों का प्यार मिला। वो लाइव था, वो था घाटो घटेसर। अब अभी के बच्चों को आप पूछेंगे कि बाबू रे घाटो घटेसर का नाम सुना है? बच्चा कहेगा नहीं, मुझे तो बुक्स में ही जो पर्व है वही मुझे मालूम है, बुक्स फेस्टिवल मालूम है मुझे कि दुर्गा पूजा, दिवाली, होली, क्रिसमस, ये सब पता है। उन्हें लोक संस्कृति से जब तक आप अवगत नहीं कराएंगे तो यूं ही धीरे धीरे वह विलुप्त के कगार पर चला जाएगा। और निश्चित रूप से जब वह विलुप्त हो जाएगा तो आप एक दिन जरूर पछताएंगे कि यार पता नहीं वो भूल गए। आजकल के शादी में आप देखते होंगे बहुत लोग डिमांड करते हैं कि कुछ पुरानी चीजें हो, महफिल लगे, हम भी माइक पर कुछ बोले, वाद विवाद हो। धीरे धीरे यह समाप्त होता जा रहा है। तो एक विशेष रूप से मैं आपके बीच चर्चा करूं कि जब कभी भी हमारे क्षेत्र की बात आती है, हमारे बिहार की बात आती है, यूपी, झारखंड और राज्यों की बात आती है, हर राज्य का अपना अपना लोक संगीत, लोक संस्कृति है, अपने अपने राज्य का। बिहार का मैंने जिस तरह आपको बताया, झारखंड का भी है, अलग अलग राज्यों का अलग अलग त्योहार है, अलग अलग तरह का नृत्य होता है। अच्छा, अपने इधर भी झूमर होता है ना? झूमर सुने हैं कि नहीं? अरे भाई, अभी तुरंत हमने गीत सुनाया आपको, ए राजा मत रह दूर, परवल बेचे जाइब भागलपुर। ये एक लोकगीत है। परवल बेची बेची टिकवा गढ़ेबै आ टिकवा पहिरबै जरूर, ए राजा मत रह दूर। तो ये एक लोकगीत के तरह से इसका उपयोग होता है। लोकगीत है, आपको महसूस कराएगा, वह फीलिंग डालेगा आप में। अच्छा, झूमर में मैंने बहुत सारे लोगों को गाते हुए सुना है और निश्चित रूप से एक गाना था, शायद आप लोगों ने भी सुना होगा, एक मतलब ननद और भौजाई में, ससुराल में तो ननद भौजाई के बीच ही वार्तालाप होता है।
हे सा, ये हालांकि ननद भौजाई और सास से है, ये सास से संबंधित है। कहती है, हे सासू ताना नहीं मार अलग करीदा, हे सासू ताना नहीं मार अलग करीदा, नहीं चाही हमरा हंडी तसली, ना चाही माल पलंगिया, ना चाही हमरा हंडी तसली, ना चाही माल पलंगिया, हमरा बाबा बाला। अब देखिए वो पुतहू करिए सास को कि हमरा बाबा वाला, मतलब मेरे मायके से जो मुझे मिला है, हमरा बाबा वाला खटिया अलग करीदा, हे सासू ताना नहीं मारा अलग करीदा। अब सबको लगेगा कि भाई जी आप तो भागलपुर और अंग क्षेत्र का गप कर रहे हैं, और भी जगह का भी तो है। बिल्कुल भाई, चाहे वो मिथिलांचल लीजिए, भोजपुरी में भी उनका अपना है। हालांकि कुछ अश्लीलता आकर इन गानों को खत्म कर दिया है। मैं हाल ही के दिन में मैं इधर से कुछ देख रहा हूं, आयोजन में जो गाने बज रहे हैं, एक तो सबसे पहले अब फुहड़ता आ गई, लोक संस्कृति चला गया। अभी के बच्चों को यह बताना बेहद ज्यादा जरूरी है कि लोक संगीत क्या है। क्या मानते हैं आप इस चीज को? अभी के बच्चों को कह देंगे तो उन्हें बहुत, अभी तो बस मैं दो तीन ही चीज सुन रहा हूं, हाल ही के दिन में कुछ गाने रिलीज हुए हैं, वही ज्यादातर चलता है। अब शारदा सिन्हा, चलिए शारदा सिन्हा की गीतें तो हर दिन सदाबहार है, हमेशा वो जीवित रहेगी, गाना जो है वो जिंदा रहेगा। मैथिली ठाकुर ने भी बहुत अच्छा प्रयास किया, बहुत सारे गाने को उन्होंने जो है गाकर एक बेहतरीन मंच तैयार किया एक बार पुनः लोक संगीत का। तो लोक संगीत, लोक संस्कृति और लोक पर्व से जुड़ी हुई चीजें जब आप खोजते हैं, यूट्यूब पर लाखों चैनल हैं, दसनों हजार से अधिक चैनल मिलेंगे आपको जो आपको विभिन्न प्रकार की जानकारी देता है। आपको पता चलेगा कि एक महिला आई, वो आकर कैमरे में बैठी, उन्होंने अपना वक्तव्य दे दिया, आपने सुन लिया, समाप्त। लेकिन हमारे नौगछिया, भागलपुर, बिहार का एक ऐसा भी चैनल है जो GS NEWS का ही फीचर चैनल है, जिस पर आप किसी भी लोक सांस्कृतिक, लोक संगीत, लोक पर्व, जो लोक पर्व है, इससे संबंधित आप पूरी जानकारी ले सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। देखिए बहुत सारे चैनल हैं, यूट्यूब हो, फेसबुक पर हो, कि जहां पर बहुत सारी चीजें आपको मिल सकती है। लेकिन आपको भी पता है कि जिस तरह से लोक पर्व, लोक जो है त्योहार धीरे धीरे विलुप्त की ओर जा रहा है, आपको इसके बारे में विस्तार रूप से जानना हो तो निश्चित रूप से आपको अपने भाषा में समझाने के लिए, यानी कि आप जिस स्टैंडर्ड में समझते हो, तो उसको समझाने के लिए और तथ्य के साथ, यानी पूरे तथ्य के साथ, और उसे एक वैज्ञानिक पैमाने पर नापते हुए उसको तौल कर एक धार्मिक कहानी से जुड़ा हुआ एक चैनल है जिसका नाम है, याद है मेरे बैनर में लिखा हुआ है, स्वीट स्वीट साल्ट स्टोरी। जी हां, एक GS NEWS का ही एक फीचर इमेज है, सॉरी फीचर चैनल है जिसका नाम है स्वीट साल्ट स्टोरी, यानी मीठा नमकीन वाला चैनल। जी बिल्कुल, यानी आपको खट्टी मीठी यादें आपको ताजा करनी हो, किसी भी लोक पर्व के बारे में जानना हो तो निश्चित रूप से आप YouTube खोलें और YouTube पर आप स्वीट साल्ट स्टोरी सर्च कर लें। और सबसे बड़ी बात है कि इस चैनल को जिसने तैयार किया है उन्होंने काफी मेहनत करने के बाद एक-एक वीडियो को पोस्ट किया है। यह चैनल ऋषभ मिश्रा कृष्णा जी के नाम से है और वो वर्तमान में जो है वो दैनिक अखबार प्रभात खबर के लिए कार्य करते हैं। काफी बेहतरीन उनकी प्रस्तुति रहती है, उनका वॉइस भी काफी दमदार है। तो निश्चित रूप से स्वीट साल्ट स्टोरी पर आपको अपने लोक पर्व के बारे में बृहत रूप से जानकारी मिल सकती है। इसके अलावा अगर आप कोई पंचांग का मतांतर होता है, कोई तिथि का होता है, वर्ष का मतांतर होता है, माता भगवती का आगमन से संबंधित होता है, यानी ज्यादातर कहें कि अगर धार्मिक चीजों के बारे में आपको विशेष रूप से जानकारी चाहिए, तथ्य के साथ चाहिए, तो निश्चित रूप से आप स्वीट साल्ट स्टोरी को ओपन करके चैनल पर वीडियोस देख सकते हैं। उनका बहुत सारा वीडियो है जिसको कि तीन लाख, चार लाख, पांच लाख लोगों ने देखा है। बहुत सारे वीडियोज हैं, जितिया का वीडियो है, बहुत सारे वीडियो है। तो निश्चित रूप से कह सकते हैं कि आंचलिक आंचलिक संस्कृति का जो यह चैनल है और इस पर आपको विभिन्न प्रकार के लोक जो पर्व है उसका जो है झलक और उसके बारे में पूर्ण रूपेण से जानकारी मिल सकती है। आइए अब आपके कमेंट भी ले लें, उसके बाद तो चर्चा तो हम करेंगे, आज छोड़ेंगे थोड़े क्या, अरे बहुत सारा है। तो निश्चित रूप से इसके बारे में और चर्चा करेंगे और स्वीट साल्ट स्टोरी के बारे में, और जितने लोग भी बने हुए हैं चैनल अभी इस पेज पर LIVE ANCHOR CHAT में, मैं सबों को धन्यवाद भी देना चाहूंगा और निश्चित रूप से मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा भी करना चाहूंगा कि जिस तरह से आप लोग प्रतिक्रिया लिख रहे हैं बेहद ही शानदार लग रहा है और निश्चित रूप से मुझ में भी एनर्जी आ रही है। अच्छा, आप लोगों को कोई गाना अगर याद हो तो जरा पोस्ट कर दीजिए तो पता चले हमें भी कि आपको भी गाना आता है लोकगीत का।
कोई भी आता हो तो आप भी सुना दें, जरा आप भी लिख दीजिए, मुझे लगे कि कि आपको भी आता है। उसके बाद आपके कमेंट पर भी आएँगे, निश्चित रूप से आएँगे, बस थोड़ा सा निश्चित रूप से आपके कमेंट पर भी हम आ रहे हैं, आप जो लिखते जा रहे हैं, जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं। पुराना रीति रिवाज, जी बिल्कुल बिल्कुल। सबसे तो लाजवाब समय बीतता, सबसे लाजवाब समय विवाहोत्सव का। विवाह में जो समधी को वो गाली कहा जाता है ऐसे तो वह जो सुनाया जाता है समधी और भैंसुर को, मत पूछिए, समधी तो प्रसन्न हो जाता है। मुझे नहीं लगता है कि एक भी समधी होंगे जो गुस्सा आ जाते हैं, एक भी नहीं होंगे, क्योंकि ज्यादातर सबसे ज्यादा आनंदमय वाला समय होता है। तो लिखते हैं कि सर महिलाएँ लिखते, निश्चित रूप से आपकी भी प्रतिक्रिया पर आएँगे। और एक एक गाना बेहद ही खूबसूरत है क्षेत्र का, शायद आप लोगों ने भी सुना होगा, सुना है कि नहीं? नहीं। दुनिया में सुंदर भारत देश हो भैया, दुनिया में सुंदर भारत देश हो भैया, भारत में सबसे पावन अंग प्रदेश हो भैया, भारत में सबसे पावन अंग प्रदेश हो भैया। अंगराज कर्ण के धरती गूंजे दिन कर के कहानी, बिहला बिसहरी शैलेश चौहरमल के निशानी। वैद्यनाथ बासुकीनाथ अजगैबी, वैद्यनाथ बासुकीनाथ अजगैबी औघड़दानी, उत्तर वाहिनी गंगा के बहैया पानी, बटेसर बूढ़ा नाथ महेश हो भैया, भारत में सबसे पावन अंग प्रदेश हो भैया, भारत में सबसे पावन अंग प्रदेश हो भैया। देखिए, मैं तो ऐसे गुनगुना रहा हूं क्योंकि मुझे आज पता नहीं, आपके कमेंट आने से पहले मुझे ऐसा लग रहा है कि अपनी लोक संस्कृति को याद दिलाने के लिए थोड़ी सी उसकी झलक होनी चाहिए। अब थोड़ी सी झलक होनी चाहिए, खुद ब खुद लोग चला जाएगा। बहुत लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है, निश्चित रूप से आपसे भी बात करने के लिए आ रहे हैं सर, बस दो मिनट का समय दे दीजिए मुझे। और इसके बाद स्वीट सॉल्टी पर भी, स्वीट साल्ट स्टोरी पर भी चर्चा करेंगे। और इसके अलावा जितने लोग जुड़े हुए हैं, आपके जो सवाल हैं वो आप निश्चित रूप से लिखें, आपको कैसा लगता है आपका लोक और आप कहाँ से हैं, और कैसा लगता है आपको जब आप लोक संगीत को सुनते हैं, लोक नृत्य को देखते हैं।
आपको आश्चर्य लगेगा, अपने बिहार के बच्चों का जब प्रस्तुति आप देखेंगे, बच्चियों का आप प्रस्तुति देखेंगे तो आप दांत तले उंगली दबा देंगे। इतना जबरदस्त बच्चे लोग परफॉर्मेंस करते हैं मंच पर, बड़े बड़े मंच पर भी मैंने देखा है, तो आपको भी लाजवाब लगेगा, आपको लगेगा कि नहीं आज भी हमारी लोक संगीत जो है, जो लोक संस्कृति है, वो और सब चीजों से काफी बेहतर और बड़ी है। आइए बिना समय गंवाए हम आपके कमेंट पर आते हैं और फिर हम और भी आप लोगों जितने लोग जुड़े हुए हैं सबों का हार्दिक अभिनंदन, सबों का स्वागत। बहुत लोगों की प्रतिक्रिया आती जा रही है। आहा, अमर झा लिखते हैं एक का ही डाली पर सुगवा सुगिन, क्या बात है। और ललन झा जी लिखते हैं आज आपके अंदर की खुशी दिखाई दे, शुक्रिया ललन जी। मैं आज सचमुच आज मैं बेहद खुश हूं कि मुझे आज उन लोगों का मैं अंत में सभार प्रकट करूंगा, सभार व्यक्त करूंगा जिन्होंने मुझे इस टॉपिक के लिए तैयार किया कि आखिर यह विषय क्यों नहीं होना चाहिए, आखिर क्यों नहीं किसी चैनल में इस चीज की भी चर्चा होनी चाहिए कि आज हमारा लोक संस्कृति क्यों गर्त में जा रहा है, आज क्यों ऐसी व्यवस्था हो गई है कि जहां अपने से लोग एक गिलास पानी देते थे, गए पीजिए भाई दामाद आया है, बाराती आया हुआ है, और आज वही सिस्टम एक पानी रखा हुआ है, जाइए पी लीजिए भाई, पीने का मन है पी लीजिए, नहीं पीने का मन है तो मत पीजिए। तो सबों के <laughs> प्रतिक्रिया आ रही है। चलिए निश्चित रूप से ललन जी आप तो काफी अनुभवी हैं, जितने लोग भी जुड़ते जा रहे हैं सबों को भाई नमस्कार। और रूप रूपलाल कुमार लिखते हैं नमस्कार सर, परशुराम यादव टॉप फैन है पेज के, प्रणाम प्रणाम भाई। कुमार चंदन पेज टॉप फैन है, लिखते हैं पुराना रीति रिवाज। जी बिल्कुल, आज भी उसी रीति रिवाज पर हम जिंदा हैं, आज भी हमारे यहाँ का जो व्यवस्था है वो उसी तरह का है। सचमुच पूछिए तो आनंद आ जाता है। समधी का जब सोजन होता है तो समधी को 200 से अधिक गालियां वाली गीत सुनाई जाती है। मुझे नहीं लगता है कोई समधी बुरा मानता है, लेकिन अब अगर यह सिस्टम समाप्त हो रहा है तो बाद में लोगों को जरूर लगता है यार अब वो मजा नहीं आता है। जिस तरह से आप पत्तल पर बैठकर खाना खाते थे और अभी कैटरिंग में आपको मजा नहीं आता होगा, बस हाथ प्लेट में लिया, खा लिया, खाने का मन है खाइए, निकल जाइए। और जब आप पत्ते पर बैठते हैं, गांव के लोग हैं आग्रह करें लीजिए लीजिए, अरे भाई पूरा पत्तल ठूस लें क्या, पूरा पत्तल है नहीं, लीजिए एक रसगुल्ला लीजिए, एक कचौरी लीजिए, एक पूड़ी तो लेना होगा आपको, एक पूड़ी तो आपको लेना ही होगा। बहुत सारे लोग देखते हैं, कहते हैं बाप रे बाप ये तो झगड़ा हो रहा है भाई। बहुत लोग कहते हैं वरुण जी आपके बिहार में तो झगड़ा होता है महाराज। बोले काहे? बोले खाने खिलाने में जबरदस्ती दे देता है पत्ता पर। अरे भैया वो जबरदस्ती नहीं है, वह प्रेम है, वो आग्रह है, उसे आप यूं इस तरह से झगड़ा लड़ाई में ना तोलिए। कहते हैं अच्छा, प्रवीण कुमार लिखते हैं, सर महिलाएं जाट जाटिन सावन भादों में क्यों मनाया जाता है, लेकिन अभी के समय में ऐसा नहीं होता। देखिए, जाट जाटिन अभी लोगों को जानना चाहिए आखिर यह जाट जाटिन क्या है। आपने देखा है वो जाट जाटिन का ड्रेस? एक ही लड़का तैयार होता है, एक तरफ लड़का बनता है और एक तरफ लड़की बनती है, मतलब स्त्री बनती है, और दोनों परफॉर्मेंस करता है दोनों तरफ से। आज भी हमारी लोक संस्कृति, लोक संगीत, लोक नृत्य आज भी जो है वो लोगों के दिलों में बसता है। हाँ, धीरे धीरे कमी आती जा रही है क्योंकि अब मॉडर्न युग आ गया। अरे पहले महिलाएं लोग जमा हो जाती थी और ताली बजा बजा कर झूमर कर लेती थी, डांस कर लेती थी, गीत गा लेती थी। मैंने कहा तो अभी तुरंत आपको। लेकिन अब क्या है, अब तो floor light DJ modern age है, इसलिए मॉडर्न है तो सब कुछ आधुनिक हो गया, कोई गीत नहीं गाता है। अब तो स्टेप सिखाने के लिए आ जाता है, डांस टीचर पहले बोल देता है कैसे ऐसे कमर घुमाना है, हाथ घुमाना है। तो लोक संस्कृति को जिंदा रखने के लिए निश्चित रूप से आप भी आगे आए और अपने परिवार में, अपने समाज में हो रहे चीजों में अपनी लोक संस्कृति की छवि निश्चित रूप से जिंदा रखें। और अमर झा लिखते हैं, एक ही एक का ही डाली पर सुगवा, क्या बात है। यादव नीलेश जी शेयरर हैं, जय हिंद सर, शुक्रिया, ठीक है सर, थैंक यू, सुपर गीत है सर, बिल्कुल। छठ का तो गीत हमेशा रहा है और मुझे लगता है कि कितना भी मॉडर्न हो जाएगा ना, जो पुराने में वो खुशबू है ना, वो कभी नहीं आ सकती है। ठीक है, जो मिट्टी के बर्तन में दूध से दही जमा कर जिन्होंने खाया है ना, उन्हें कितना भी फ्रिज का जमा हुआ दे देंगे वो मजा नहीं आएगा। वो तो एक बार खोज ही लेगा कि मिट्टी के बर्तन वाला है तो दे दीजिए। ऐसे तो अब डिमांड हो रहा है तो होटल में भी मिलता है, लेकिन उसका मजा कुछ और रहता है। और बालकृष्ण कुमार लिखते हैं, जी नमस्ते सर, नमस्ते। रूप रूपलाल कुमार लिखते हैं, बिल्कुल सही सर, शुक्रिया। कुमोद कुमार लिखते हैं, जय हो, शुक्रिया। बालकृष्ण कुमार जी लिखते हैं, मैं आप सभी पाठकों से अनुरोध करता हूं सभी शेयर करें जी, निश्चित रूप से शेयर करें। और गौरव कुमार लिखते हैं, हाय बाबू यादव, जय हिंद। ललन झा जी लिखते हैं, आज आपके अंदर की खुशी दिखाई दे रही। ललन जी, आज मैं इसलिए भी बेहद खुश हूं क्योंकि मैं पहली बार सच पूछिए तो अपनी दिल की बातें आपसे कह रहा हूं। मैं काफी दिन से आ, सोच रहा था कि मुझे एक ऐसा टॉपिक मिले जिसमें हम खुलकर बात करें। हमारे किसी भी टॉपिक में स्क्रिप्ट नहीं होता है, कहीं स्क्रिप्ट नहीं है, लेकिन मुझे जो मन में आता है मैं आपसे बातचीत करने के लिए आता हूं। ललन झा जी दिल्ली में रहते हैं और साल में आ ही जाते हैं। उनको भी लगता होगा कि वरुण जी पर्व त्योहार में वो एक बार याद आता है जब आंख बंद करके याद करते हैं कि कैसे पतंग उड़ाते थे, कैसे धुरखेल में जाके दूसरे को धूल मिट्टी फेंकते थे। आजकल के बच्चों को तो कहिए ऐसे बाहर निकलने के लिए नो नो, एकदम मास्क पहनना है, बिल्कुल कुछ छूना नहीं है, डोंट टच एनीथिंग, छूना नहीं है। उनको क्या मालूम कि धुरखेल क्या होता है भाई।
और कुमार चंदन टॉप फैन है, लिखते हैं कि विलुप्त हो रहा है बाबुल जी। जी बिल्कुल, इसीलिए तो यह मुद्दा है आज। आज कुमार चंदन जी, मैं आपसे निश्चित रूप से मैं आपका सहयोग चाहता हूं कि हम लोग इसे जिंदा करें और ये जिंदा रहेगा। आपके दिल में जिंदा है ना, जितने लोग देख रहे हैं निश्चित रूप से आपके दिल में जिंदा है। मैं सलाम करता हूं आप सभी को जितने पाठक बने हुए, जिन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी है, जिन्होंने भी कमेंट बॉक्स में लिखा है। मैं मानता हूं इस चीज को कि आपके अंदर लोक संगीत, लोक संस्कृति, लोक पर्व जिंदा है। आप कहीं चले जाएंगे ना, नाइजीरिया चल जाइए, अमेरिका चल जाइए, ऑस्ट्रेलिया चले जाइए, आप में वो जिंदा रहेगा। और बाबू यादव जी सर और बहुत सारे लोग हैं, प्रवीण कुमार लाजवाब शुक्रिया, Prakash Kumar Singh thank you, Kumud Kumar top fan है पेज के, लिखते हैं super, good evening Babul sir, good evening भाई, Prakash Kumar Singh hi, Santosh Kumar good evening, Raja Babu लिखते हैं वेलकम शुक्रिया, रामानुज मिश्रा लिखते हैं वाह क्या बात है शुक्रिया, देवानंद पांडे लिखते हैं good evening sir, good evening भाई, मनीष कुमार चौरसिया लिखते हैं बहुत सुंदर शुक्रिया, सेनभद्र ठाकुर मुंबई से जुड़े हुए हैं, nice thank you sir, Babu Yadav लिखते हैं मस्त गाते हैं सर। अरे भाई मैं गाता होता नहीं हूं, मैं तो आपको याद दिलाना चाह रहा था, इसलिए मैंने गाया। और Praveen Kumar good evening sir, Lalan Jha ji good evening, Varun ji शुक्रिया, good evening Lalan Jha ji, Sunita cosmetic जुड़ी हुई है, good evening sir, good evening Sunita ji, Babu Yadav लिखते हैं वाह सर मस्त, बाबू यादव लिखते हैं जीतिया पर्व, जी बिल्कुल जीतिया पर्व है। अमित झा लिखते हैं जय मिथिला जी, good evening Babul ji, good evening Amit Jha ji. निश्चित रूप से बहुत लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है, जिस तरह से सब लोग लिखते जा रहे हैं, सबों का मैं शुक्रगुजार हूं। बाबा विस्फोटक निषाद, बाब हाल ही में इनका एक वीडियो जबरदस्त वायरल हुआ, आज भी हमारे GS NEWS पर है, यूट्यूब चैनल पर, फेसबुक पर, और आपको देखना है तो एक बार जाकर देख लीजिए। हमारे पेज के टॉप फैन है बाबा विस्फोटक निषाद, जिनका अभी तुरंत कमेंट आया है। इनके बारे में भी थोड़ा सा चर्चा कर दें। अंगिका भाषा को निश्चित रूप से एक पटल पर लाने के लिए इन्होंने भी, ये मिमिक्री आर्टिस्ट हैं, कलाकार हैं, विभिन्न प्रकार की कलाकारी दिखाते हैं। जल्दी इनको हम लेकर आएंगे आप लोगों के बीच, गजब की प्रस्तुति देते हैं। हाल ही में इनका एक वीडियो जबरदस्त वायरल हुआ है, आप हमारे GS NEWS पर भी लगा हुआ है, देख लीजिएगा, वैक्सीनेशन से संबंधित है, ज्यादा बता देंगे तब वीडियो फिर नहीं देखिएगा ना, वीडियो देख लीजिएगा। और तो ये लिखते हैं कि लोक संस्कृति और लोक कला को एक बार फिर से प्राण देने में कहीं ना कहीं यह एपिसोड दवाई की तरह असर करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे नहीं मालूम है कि मेरा यह एपिसोड कैसा होगा, लेकिन आपका प्यार मिलेगा तो निश्चित रूप से अच्छा होगा। और जो बहुत अमर झा लिखते हैं, मुझे भी सुनाने का मौका दें। जी निश्चित, अभी तो वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि ANCHOR CHAT में हम लोग बातचीत कर रहे हैं, लेकिन निश्चित रूप से देंगे। अच्छा, एक चीज और हम आपसे पूछना चाह रहे थे, कुछ कुछ ऐसे भी त्योहार है ना जो धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है, मुझे लगता है विलुप्त भी हो गया। बहुत सारे त्योहार हैं, आजकल धीरे धीरे लाइफ आर्टिफिशियल होता जा रहा है। मैंने शुरू में कहा ना कि होली पर्व सबों को याद है, सभी बच्चों को पता है, चाहे वो भारत के किसी भी राज्य का हो, लेकिन उनको पूछिए कि होली से पहले धुरखेली खेला जाता है, पता है क्या? तो अभी के बच्चे कहेंगे वाह, dust with the dust, sorry, हम डस्ट नहीं छूते, हम धूल नहीं छूते, बीमार हो जाएंगे। और जितने लोग लाइव में जुड़े हुए हैं सब लोग धुरखेली खेले होंगे। क्या ललन झा जी भी जुड़े हुए हैं? निश्चित रूप से जी ललन भैया, हमको लगता है कि आप भी खूब गर्दा उड़ाए हैं धुरखेली का, अगर उड़ाए होंगे तो लिख दीजिएगा निश्चित रूप से। तो वहां जो वो धुरखेली का त्योहार था वो हमारे कहीं ना कहीं लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ था, उसके पीछे का जो कहानी है वो जानना जरूरी है। जितिया पर्व है, आखिर ये जितिया पर्व क्यों मनाया जाता है, ये बेहद ज्यादा जरूरी है। आपको बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे, बहुत सारी तरह की जानकारी है, लेकिन एक बार आप स्वीट साल्ट स्टोरी पर जाकर देखें, निश्चित रूप से आपको उस पर्व के बारे में बेहतरीन जानकारी मिलेगी। और इसमें जो वॉइस ओवर है, जो इस चैनल के निर्माता हैं और जो इन्हें नियंत्रित करते हैं, जो वो जबरदस्त तरीके से समझाते हैं, और उनका नाम है ऋषभ मिश्रा कृष्णा, वरिष्ठ पत्रकार हैं, GS NEWS के मुख्य संपादक हैं। निश्चित रूप से आप यूट्यूब पर स्वीट साल्ट स्टोरी सर्च करें, निकाल के वीडियो देखें। अब ललन झा जी कहते हैं बिल्कुल उड़ाए हैं, क्या बात है। अभी के बच्चों को पूछ दिया जाए तो कहेंगे नहीं एलर्जी हो जाता है, कलर से एलर्जी होता है। देखिए लोक संस्कृति, लोक जो चीजें हैं वो निश्चित रूप से आज भी जो है वो भारत के लगभग सभी राज्यों में जीवित है और निश्चित रूप से। अच्छा, ललन झा जी कहते हैं कि गमछा में भर भर के उड़ाए हैं, खूब उड़ने छे गर्दा, इखनी दिल्ली में छे। आ दिल्ली के लोगक पूछलो जाए कि होली में की होइ छै तो बस उतने टा जानै छै कि रंग देना छै, अबीर लगाना छै, आ तुरंत मिली के घर आबि जाना छै। और बिहार में आज भी होली खेलने के लिए गया तो गया है, कब आएगा भगवान जाने, किसके यहां गया, क्या खाना खाया भगवान जाने। क्या अच्छा, बसिया पर्व, हाँ एक हमने बचपन में एक दादी नानी से कहानी सुना था, एक गीत था, उसका टाइटल था, मैं सुना दूं आपको कि बसिया पावन बहुत भारी, बसिया पावन बहुत भारी, आ धिया पुता के ठोकी सुतैलौं अपना लेलौं भरथारी। बसिया पावन बड़ भारी, आ धिया पुता का ठोकी सुतेलौं अपना लेलौं भरथारी। मतलब ये जो ओडगन एक शब्द होता है, ओडगन शायद सबों को मालूम होगा। जितिया पर्व करने से पहले जो जो सुबह का समय आता है उसमें होता है, तो उसमें जो महिलाएं होती है वो सुबह उठकर कुछ खा लेती है, उनका समय रहता है निर्धारण किया हुआ। और जितिया पावन बरभारी, क्या बात है ललन झा जी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि निश्चित रूप से आप लोग अपना प्यार देने के लिए हमारे साथ हैं। मैं आप लोगों से एक विशेष आग्रह भी करूंगा कि आप वीडियो को शेयर कीजिए, अपनी बातें लिखिए। बहुत सारे लोगों की बहुत सारी प्रतिक्रिया आ रही है। और हम्म, ललन झा जी लिखते हैं जितिया पावन बरभारी, जी बिल्कुल बहुत भारी। और प्रवीण कुमार लिखते हैं कि लोकगीत सुनने के बाद बुराई से अच्छाई की ओर चले जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल प्रवीण कुमार जी, शुक्रिया। देखिए है क्या कि जो हमारा बेस है, जो हमारा स्तर है, या जिस माहौल में हम रहते हैं उसका परिवेश जो है, जो जिस परिवेश में हम रहते हैं वह हमारे डेली लाइफ में, हमारे जीवन में काफी हावी रखता है। यानी मैं अगर आपको कहूं कि आप ऐसे जगह पर रहेंगे जहां सिर्फ क्राइम की बात हो, क्रिमिनल की बात हो, तो निश्चित रूप से आपका भी जो माइंड है, आपका भी जो एक्टिविटी है, वो क्राइम से रिलेटेड हो जाएगा धीरे धीरे। तो आप जिस चीज को आपने देखा है उसमें आप रहे हैं, तो वो जब जब आएगा तो आपको उसी समय में लेकर चला जाएगा। मैंने आज तक किसी भी लोकगीत में फुहड़ता नहीं देख सुना, किसी लोक नृत्य में मैंने किसी अश्लील या अभद्र स्टेप को नहीं देखा। आपने हो सकता है देखा होगा, क्या शादी विवाह का गीत में सुना होगा, बहुत सारा उसमें गीत होता है, ब्राह्मणों को गीत पड़ता है, ठाकुरों जी नाई वाले जो हैं ठाकुर जी उनको भी सुनना पड़ता है बाबू। तो वहां ठाकुर जी मार नहीं करते, लड़ाई नहीं करने लगते, इसलिए कि वो आनंद का घड़ी होता है। महिलाएं जो गीत गाती है, जो मंगल गीत गाती है, उसका आनंद लेने का समय होता है। अब तो धीरे धीरे समाप्त होते जा रहा है। अब तो शादी विवाह में भी गाने वाले लोग बहुत कम बच गए हैं।
क्यों मानते हैं इस चीज को? बहुत कम लोग बच गए हैं। कुछ दिनों में देखिएगा यह प्रथा ही समाप्त हो जाएगा, क्योंकि लोग रहेगा ही नहीं। अभी की लड़कियों को इससे कोई मतलब ही नहीं है। अभी के लड़कियों को, महिलाओं को मतलब ही नहीं रहा है, क्योंकि उन्हें ड्रेस पहनने में ज्यादा वक्त लगता है, मेकअप करने में ज्यादा वक्त लगता है, सेल्फी पाउट करके में वक्त लगता है, सहेलियों के साथ मिलकर बातें करने में अच्छा लगता है, और टिकटॉक, वीगो इस, इस तरह के ऐप का वीडियो बनाना ज्यादा पसंद आता है, लेकिन उन्हें गीत पसंद नहीं आता है। यही कारण है कि कुछ दिनों में आप देखिएगा कि यह प्रथा धीरे-धीरे विलुप्त हो जाएगी। सोनी कुमारी, महिला शक्ति भी भाई, बिंदु सेन भट्ट ठाकुर जुड़ी हुई, शुक्रिया, धन्यवाद। सोनी कुमारी जुड़ी हुई लिखते हैं गुड इवनिंग सर, जितिया पर्व का कविता है और घूमर झूमर में गाया जाता है। क्या बात, बहुत सारे लोगों को तो आज भी जो हमारा लोक संस्कृत है, जो संस्कृति है, वो दिलों में जिंदा है और इसे हमेशा जिंदा रखना है निश्चित रूप से। क्यों? बहुत सारे लोगों को यह पता ही नहीं है कि सती बिहुला कौन थी, यह सती बिहुला का त्योहार कब मनाया जाता है। तो निश्चित रूप से आप स्वीट साल्ट स्टोरी खोलिए, देखिए जितिया पर्व के पीछे की क्या कहानी है, उसे भी आप जानिए। और कुछ अगर आपको विशेष जानना है या आप बताना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, निश्चित रूप से आपके साथ चर्चा करेंगे, बिल्कुल करेंगे, निश्चित रूप से आपके साथ चर्चा करेंगे। एक तो चीज आपको भी पता है कि शादी विवाह का जो समय होता है, कहीं ना कहीं वो मिथिलांचल संस्कृति लेकर जाता है। वो दृश्य, वो जानकी, जब आप किसी लड़की के घर पर जाएंगे विवाहोत्सव में, तो आपको वो माता जानकी का जो मायकिया था ना, जो मायके का वो दृश्य था विवाह के रात्रि का, आपको अच्छा लीजिए नाग पंचमी जी बिल्कुल लोक पर्व। अब लोगों को यह बेहद ज्यादा जरूरी है जो इन सब चीजों में दिलचस्पी रखते हैं। मैं दो चीज का विशेष रूप से चर्चा करूंगा कि अभी जो है जिस तरह का माहौल है या जिस तरह की जो स्थिति है, मैं आप लोगों से निश्चित रूप से अनुरोध करूंगा अपनी लोक संस्कृति को, अपनी लोक गीतों को, अपने लोक नृत्यों को बचाने के लिए आप जरूर आगे आएं और इसे प्रमोट करें, इसे आगे बढ़ाएं।
चलिए, बहुत बड़ी चीज है। देखिए, अजय प्रमोद भैया आ चुके हैं वार्ड पार्षद। लिखते हैं कि चौरचन में गांव में बचपन में घर के अंदर रखते थे हमारे बुजुर्ग, क्योंकि ढेला फेंकने की प्रथा थी। गजब, लाजवाब। चौरचंद, बिल्कुल एकदम लोक, देखिए जो मैं जुड़े हुए उन चीजों से है। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ जुड़े हुए हैं अजय प्रमोद यादव जी, नौगछिया नगर परिषद के पार्षद हैं। उन्होंने लिखा है कि चौरचन में घर के बुजुर्ग जो है घर के अंदर रखते थे क्योंकि ढेला फेंकने का रिवाज था। अब चौरचन कब हो जाता है यह तो पता ही नहीं है बच्चों को, उन्हें तो यह पता भी नहीं है इसमें होता क्या है। उन्हें सिर्फ एक चीज पता है कि चौरचन के दिन गणपति जी का पूजा होता है, गणेश चतुर्थी भी मनाया जाता है, यह मालूम है। चौरचन भले उन्हें मालूम नहीं हो। तो आज इस लोक पर्व को बचाने के लिए निश्चित रूप से आपको आगे आना होगा। लिखते हैं कि वरुण जी, एक पर्व होता है जिसमें स्नान के समय घर से बाहर चूल्हा जलाकर दलपूरी बनता है, उसका नाम क्या है? क्या बात है, जिसमें अच्छा शाम के समय, रुकिए मैं आपकी प्रतिक्रिया पहले ठीक से देख लूं। ललन झाजी लिखते हैं कि पर्व होता है जिसमें शाम के समय घर से बाहर चूल्हा, अरे वाह। देखिए दलपुरी का तो मैंने एक रामनवमी से संबंधित, रामनवमी के आसपास मैंने एक त्योहार के बारे में सुना है, मैं शामिल भी हुआ हूं। वो बसिया पावन करके ही होता है कि एक दिन रात में रात में खाना बन जाता है, दूसरे दिन लोग खाते हैं। तो निश्चित रूप से आज जितने लोग भी जुड़े हुए हैं, अगर आपके साथ जुड़ी हुई लोक संस्कृति होगी तो निश्चित रूप से आज यादगार हो जाएगा। मैं चाहता हूं कि उस लोक संस्कृति को बचाने के लिए आप जरूर आगे आएं, ना सिर्फ अभी चर्चा करने के लिए आप जो है जुड़ गए। आज मुझे लगता है जितने लोग जुड़े हुए हैं ना, कहीं ना कहीं उन्हें मैं झकझोर जरूर रहा हूंगा। जितने लोग बाहर बैठे हुए हैं, निश्चित रूप से उनको लग रहा होगा कि आज थोड़ा सा हटकर चर्चा है। मैंने आपको शुरू में ही कहा है कि यह LIVE ANCHOR CHAT आपसे बातचीत करने का है, यह इंटरव्यू लेने वाला कार्यक्रम नहीं है। आर के सानू जुड़े हुए हैं, टॉप फैन है पेज के, लिखते हैं good evening bro, good evening. Pankaj Kumar Das, yes thank you. Vipin Kumar Yadav लिखते हैं सब लोग समझ जाएंगे तो हमारी संस्कृति भी बनी रहेगी। जी बिल्कुल, यह जानना बहुत जरूरी है। आप अपने बच्चों को, अपने अगले जनरेशन को जरूर बताएं। आजकल की लड़कियों को भी यह समझना होगा कि उन्हें अपनी लोक संस्कृति को बचाने के लिए एक बार, दो बार, तीन बार अपने दादी, नानी, चाची लोगों से मिलकर थोड़ा थोड़ा सा गीत जरूर सीखना होगा। मैंने देखा है अपनी बुआ को, अपनी बहनों को ग्रुप में बैठकर गीत गाते हुए, दुर्गा पूजा में दसों दिन तक संध्या में बैठकर गीत गाते। आपके लोगों को तो जो है जगराता और कार्यक्रम सूझता है, जो है अच्छी बात है। आप पूजा करने का सबका अलग अलग तरीका है, लेकिन वो लोक जो गीत है वो उस तरह से जो भगवती का देवी गीत है वो भी बहुत आनंद आता है।
हे जगदम्ब, हे जगदम्ब जगत महाकाली, प्रथम प्रणाम करै छी हे, प्रथम प्रणाम करै छी हे जननी, प्रथम प्रणाम करै छी हे, हे जगदम्ब जगत महाकाली, प्रथम प्रणाम करै छी हे। अब देखिए ये गाना भगवती के लिए है, लेकिन कहीं ना कहीं अपने लोकगीत के स्वर में है, कहीं ना कहीं अपना भाषा जो है वो उसका आनंद आता है। चलिए लिखते हैं और बहुत सारे लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है। देखिए साई नगर सोहरा आईडी से शुभम यादव आए, लिखते हैं कि भागलपुर के गलिया, जी बिल्कुल एकदम सुपर फेमस, एक शब्द आपको अश्लील नहीं मिलेगा। भागलपुर के गलिया साकर गलिया छे ननदो वैसन, क्या <laughs> ननद भौजाई का है, बिल्कुल। अरे औरा नवमी कहते थे वरुण जी, क्या बात है, औरा नवमी, बिल्कुल बिल्कुल, यह जानना चाहिए आज के लोगों में, आज के बच्चों को भी यह जानकारी देना बेहद ज्यादा जरूरी है। क्या बात है। चढ़त उतरत कमर लचै छै ननदो। अच्छा, कहते हैं संदर्भ बिहार की सड़कों की हालत। क्या बात है शुभम भाई, आप तो बिहार के लोकगीत से भी सड़कों का व्याख्यान कर देते हैं भाई। आज लोकगीत का, आज लोक पर्व का बातचीत है, खुलकर बातें कीजिए भाई। अच्छा एक चीज मैं आप लोगों से जानना चाह रहा था, ये पुल्ली डंडा, गिल्ली डंडा खेल और गुल्ली का खेल को किस त्योहार में आप मन खेलते हैं भाई, जरा मुझे बता दीजिएगा तो। अच्छा, अमित झा लिखते हैं कि पहले जो भी पर्व होता था उसका संबंध उस समय के फसल से होता। जी बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे लोक पर्व है जो कि अलग-अलग प्रकार के चीजों से जुड़ा हुआ है। कुछ जो है वो फसलों से जुड़ा हुआ, किसी कुछ अलग अंदाज से, मतलब अलग चीजों से जुड़ा हुआ, लेकिन कुछ-कुछ जो है चीजों से जरूर जुड़ा हुआ था। और बहुत सुंदर मुकेश राणा लिखते हैं, शुक्रिया। और आर के सानू कहते हैं भाई आप अंगिका गीत सुना दीजिए। अरे वाह, <laughs> मैं कोई गायक हूं नहीं, मैं न्यूज एंकर हूं, आज ऐसे गुनगुना रहा हूं, आपके बीच गपशप करने के लिए आया हूं। तो रुपेश कुमार लिखते हैं good evening sir, good evening. Soni Kumari good song, thank you. और ललन झा जी लिखते हैं कि वरुण जी सिर्फ पर्व त्योहार ही नहीं, बहुत से अपने भाषा के पुराने शब्द भी विलुप्त हो गए हैं। बिल्कुल मैं मानता हूं।
बिल्कुल, अभी मैं आपको बताऊं तो आपको आश्चर्य लगेगा कि विवाह में भी जब लड़का का एक रस्म होता है कि उनका पान से गलसेदी किया जाता है, तो अभी के बच्चों को पता भी नहीं है कि गलसेदी होता क्या है, क्योंकि उन्होंने तो सिर्फ रिंग सेरेमनी देखा है, इसके बाद एक म्यूजिक पर शादी होते हुए देखा, और वो शादी को दो ही चीज समझते हैं, एक फेरा और एक सबसे पहले फोटो सेशन जिसमें वरमाला करके फोटो जो है खिंचवाना है, और दूसरा एक फेरा लगना है, बस। इसके अलावा लोक संस्कृति और कहीं नहीं है। अभी के बच्चों के दिमाग में यही दो चीज भरा हुआ है बस, कि वरमाला करने के बाद फोटो खिंचवाना है और उसके बाद एक फेरा लगाना है, बस। और पहले के समय याद है ना, महिलाएं खाना बना रही हैं, गीत गा, गा रही हैं, मंगल गीत चल रहा है। और इसके बाद जो है अमर झा लिखते हैं उसको और नमी कहते थे वरुण जी, शुक्रिया शुक्रिया। मुकेश राणा जी लिखते हैं बेला बिसरी का गीत अंगिका में ही गाई जाती है। जी बिल्कुल, मैंने पूर्व से ही चर्चा किया है आज के LIVE ANCHOR CHAT में कि जो सती बिहुला की कहानी है जिससे हमारा या अंग का क्षेत्र, अंग की धरती जुड़ी हुई है, निश्चित रूप से उनका सारा गीत जो है वो अपने अंगिका में ही होता है। इसके अलावा प्रवीण कुमार लिखते हैं सर बसिया पर में भात में पानी मिलाकर खाते हैं, ऐसा क्यों? भाई इसका कारण हम बाद में बताएंगे, लेकिन भात में पानी क्यों मिलाते हैं अगर दूसरे को जानेंगे तो लिख देंगे कमेंट बॉक्स में निश्चित रूप से। हमने एक चीज सवाल आपसे पूछा, आप बताए नहीं, ये गिल्ली, ये जो गुल्ली खेलते थे अब और जो गिल्ली डंडा खेलते थे, इसको कौन त्योहार में खेलते थे भाई? ये खेल कहां विलुप्त हो गया, आपको आता है क्या? मुझे लगता है कि एक बार में चार जो है गुल्ली फेंका जाता था शायद, अब विलुप्त हो गया। मुझे नहीं लगता है कि अब शायद नजर आता होगा, शायद ही कहीं कहीं नजर आता था। पहले मेला में भी जो लोग जाते थे तो वो ज्यादातर ऐसे ही सामग्री खरीदते थे, चाहे वो बौसली हो, भले बौसली वादक कोई ना बना हो, लेकिन जितने भी लोग ग्रामीण क्षेत्र से जुड़े हुए हैं ना और मेला देखने के लिए गए हों, मुझे लगता है बौसली उन्होंने जरूर खरीदा होगा। भले एक भी बौसली वादक नहीं बने, एक भी श्री कृष्ण कन्हैया नहीं बने, मतलब उनके रूप में भी नहीं, मतलब उनके तरह का कार्य भी जो है नहीं कर पाए, लेकिन बौसली सबों ने खरीदा। मेला से निकलते समय पू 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 करते आए। और अब मेला से घूमने बौसली बजा कर आए, एक ठो गाड़ी मिलता था, उसमें मिट्टी का पहिया मिला के वो जो है गटर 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 करता था, ठकर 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 ऐसे उसमें लगा हुआ रहता था, तो घुड़गाड़ी उसको। इसके बहुत सारे लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है। और विपिन कुमार यादव लिखते हैं कि हाँ, हमारे पूर्वजों की देन है। जी बिल्कुल, हमारे पूर्वजों की देन है देन है, लेकिन इसे बचाना भी तो हमारा कार्य है। आखिर कैसे बचेगी यह तो जरूर। अच्छा, फटफटिया मेला में देखिए, आहा फटफटिया देखिए, हम तो नाम भी उसका भूल गए। फटफटिया अब चला गया भाई, अब तो नजर भी नहीं। अभी के बच्चों को तो एक से बढ़कर एक टॉय चाहिए, रिमोट कंट्रोल वाली गाड़ी चाहिए। और अब अब फटफटिया का तो अब आ, हमने एक बार, मुझे याद है, मैंने एक बार बचपन में जिद करके मैं रो कर मैंने एक बार जाता खरीदा था। और मैं रो कर इसलिए खरीदा था क्योंकि हमारे एक भैया हैं जो हमें मेला लेकर गए थे और वो कहते थे कि ये लड़कियों का चीज़ है, लड़के नहीं खरीदते हैं। और मेरी बहुत ज़्यादा जिद थी कि हम एक तो सुगवा खरीदेंगे, एक तो जाता खरीदेंगे। तो उसे बहुत दिन तक रखे, फिर मिट्टी का था, टूट गया। लेकिन आज मुझे पता नहीं क्यों वो याद आ रहा है, मुझे वो पल याद आ रहा है। शायद आप लोगों ने भी खरीदा होगा। मेले में मिट्टी का जाता सब मिलता था, सुगा सब मिलता था, बैंक मिलता था। आजकल के बच्चे को तो ऑटोमेटिक है भाई। अभी तो मैं बाजार में देखता हूं तो मैं काफी दंग रह जाता हूं। लॉकर की तरह प्लास्टिक के, मेटल के, लोहे के और ट्वाइस तरह के जो है वो बैंक उनके पास है। हमारे पास तो चुकिया होता था। अरे वाह, ललन जी, ललन जी लिखते हैं कि वरुण जी आपने आज रात की हमारी नींद को गायब कर दिया, हम इमोशनल हो सकते हो जाएंगे। और निश्चित रूप से मुझे भी आज आ, आ, बहुत आनंद आ रहा है, मैं आपको बता नहीं सकता हूं। और जितनी भी चीज़ें बचपन की थी जब वो याद आती है तो मैं बहुत कम उम्र में ही मैं इन सब चीज़ों के लिए रुआसा हो जाता हूं। और मुझे वो सीन याद आने लगता है कि जब जीद थी, रोते थे, जमीन पर लेट जाते थे कि मुझे ये चाहिए, मुझे यह चाहिए। तो एक तो निश्चित रूप से जो दो चीजों की जरूरत है, मैं आप लोगों से अनुरोध करूंगा। हालांकि ललन झा जी ने ऐसी बात कह दी कि मैं तुरंत अब विदा भी नहीं ले सकता हूं। कहते हैं वरुण जी आज अपने रात की हमारी नींद को गायब कर दी। आज आप पूरी रात निश्चित रूप से अगर आज आज हमारे एंकर चैट में आप पूरे एक घंटे तक बने हुए हैं तो मुझे लगता है कि आज आप उन चीजों को निश्चित रूप से याद करेंगे जिनके साथ आपका समय गुजरा है, जिन दोस्तों के साथ आप स्कूल जाते थे, जिन कपड़ों को पहनते थे, पैंट को पकड़कर चलना है कि पैंट को रबड़ लगाकर चलना है, वो सब चीज आपको याद आएंगी। कि जिस स्कूल में आप पढ़ते थे वो याद आएगा, जिसके पेड़ के किनारे, जिस पेड़ पर आप चढ़े थे वो आपको याद आएगा, जिस शिक्षक ने आपको भरपूर पीटा था वो याद आएगा, जो टीचर आपको कभी नहीं पीटते थे, आप गलती भी करते थे तो वो टीचर आज आपको याद आएंगे। क्योंकि आज आपको मैंने लोक संस्कृति से जोड़ा है और कहीं ना कहीं जो हमारा लेवल है, जो हमारा बचपन है, वो हमारा लोक चीजों से जुड़ा हुआ है। इसीलिए लोक संस्कृति से जुड़ा हुआ है, लोक इनसे जुड़ा हुआ है तो निश्चित रूप से वो आपको झकझोर देगा। अच्छा, ऐसा नहीं है कि जो सिर्फ पुरुष लोग हैं उनके लिए, महिलाओं के लिए भी। आप शायद अगर पहले के लोगों के फोटोग्राफ्स देखेंगे तो आपको आश्चर्य लगेगा। जितने भी फोटोग्राफ्स आप देखेंगे कि लड़की को शादी से पहले साड़ी में फोटो मांगा जाता था कि साड़ी पहनकर दिखाइए। लड़की पहली बार किसी तरह से लपेट उपेट के और जो है किसी तरह से अच्छी तरह से घर की औरतें पहनाती थी, पहली बार चल भी नहीं पाती थी कि कहीं गिर नहीं जाए। आजकल की लड़की तो अनमैरिड से ही साड़ी अपने से पहनती हैं और यूट्यूब निकालती हैं जिस पर कि हजारों तरह से तरीके हैं, हजारों तरह से हैं पहनने के, अलग-अलग डिजाइन के, अलग-अलग स्टाइल से पल्लू निकालना है। अब तो लहंगा कम साड़ी आता है, लहंगा भी बन जाएगा, साड़ी भी बन जाएगा। तो निश्चित रूप से जो है हमारी जो लोक संस्कृति है, लोक संगीत है, लोक जो हमारा वो आस्था विश्वास है, वो हमेशा जिंदा रहे। और हाँ, सबसे मजेदार समय मुझे लगता है जो हर एक आदमी का है, चूंकि अजय भैया भी बने हुए हैं, अजय प्रमोद भैया बने हुए हैं, वो समय मुझे लगता है कि अगर आप बिहार के हैं ना, तो जो सबसे ज्यादा आपको तड़पाता होगा बाहर में, अगर आप प्रदेश से मुझे देख रहे हैं, अगर आप मुझे दूसरे जगह से देख रहे हैं ना, अब बिहार में नहीं है, तो सबसे ज्यादा आपको अगर कोई परेशान करता होगा त्योहार, मतलब याद दिलाता होगा, तो वो छठ का होता है। क्योंकि मुझे लगता है कि बिहार में छठ एक पर्व नहीं है, छठ एक महापर्व नहीं है, छठ एक, पूछिए तो सचमुच कहा जाए तो छठ एक बहुत बड़ा चीज है बिहार का, जिससे पूरे विश्व में बिहार का नाम है। एक हास्य कवि हैं और उनकी कविता काफी रहती है, हम भारत हैं, वो हम बिहारी पर वो ज्यादातर रचनाएं करके वो प्रस्तुत करते हैं कि दुनिया पूजे उगता सूरज, हम ढलते के भी पुजारी हैं, हम बिहारी हैं। बिल्कुल कि दुनिया जो है उगते सूरज को पूजा करता है और हम ढलते सूरज को भी पूजा करते हैं। हम धरती पुत्र बिहारी हैं, हम धरती पुत्र बिहारी हैं। तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जो रचनाकार होती है, होते हैं, उनकी जो रचनाएं होती है वो झकझोर देती है। इसके बाद जो है ललन झा जी, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आपको। और इसके बाद विपिन कुमार यादव लिखते हैं कि जब हम लोगों को इस सब बातें एक दूसरे से रिक्वेस्ट करें कि कुछ बच्चे जा सकते हैं। देखिए नहीं, मैं आपको कहूंगा कि आप लोगों को प्रवचन ना दें, लोगों को आदेश ना दें, आप खुद से पहले प्रयास करें ना, तो निश्चित रूप से अगला भी तैयार होगा। नहीं, मैं मानता हूं इस चीज को इसलिए एमडी जुगनू वाले I am proud of you sir, thank you, शुक्रिया भाई। और रुपेश कुमार लिखते हैं सर जहां साइंस का अंत होता है वहां से अध्यात्म प्रारंभ होता है। जी बिल्कुल, मैं साइंस और अध्यात्म के बारे में आज चर्चा नहीं करूंगा। आज हमारा विषय है लोकगीत, लोक संगीत और लोक पहचान। अच्छा, वरुण यादव लिखते हैं वैक्सीन का खबर कब होगा? सर वैक्सीन तो शुरू हो गया, कल दो जुलाई को लगाया जा रहा है महा टीकाकरण अभियान। जो लोग नहीं लिए हैं वो ले लीजिए, लगभग लोग तो ले लिए हैं, हमारे ANCHOR CHAT के लगभग लोग ले चुके हैं। तो बहुत लोगों के बहुत सारी प्रतिक्रियाएं आ रही है, बाप रे, सबों को मैं धन्यवाद देता हूं, प्रणाम करता हूं मैं आप लोगों से। और आप लोगों से एक मैं रिक्वेस्ट जरूर करूंगा, अपने लोक संगीत को, लोक संस्कृति को बचाने में आप भी आगे आइए। दिल्ली, बंबई, गुजरात, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया कहीं चले जाइए, अपनी संस्कृति को नहीं भूलिए कि जब आप आएंगे, जब आप अपने घर आएंगे, जब अपने लोगों से मिलेंगे, तो जो हमारी व्यवस्था है ना, आप कितना भी जूस पी लें, मैं मानता हूं और मेरे कुछ पाठक भी मानते हैं, देखिए कुछ लोगों ने लिखकर भी भेजा है कि कितना भी आप एक से बढ़कर एक सॉफ्ट ड्रिंक पी लेना, नींबू पानी का स्वाद ही अलग होता है, वो चीनी का मिला हुआ शरबत का स्वाद ही अलग होता है। मैं यह नहीं कहता हूं कि आप शरबत ही पिए, आप कोल्ड ड्रिंक और सॉफ्ट ड्रिंक ना पिए, बिल्कुल पिए, लेकिन कुछ कुछ चीजों को जिंदा भी जरूर रखें। और मैं आप लोगों से एक अंतिम में एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ये EPISODE अच्छा लग रहा है तो वीडियो का नीचे में शेयर ऑप्शन है, वीडियो को शेयर कीजिए और इसके लिंक को कॉपी करके आप व्हाट्सएप पर भी और फेसबुक पर भी लगा सकते हैं। और मेरे जो, मेरा जो ये मेहनत है यह सफल हो पाएगा जब आप इसमें अपना सहयोग देंगे। और हाँ, एक चीज़ मैं आप लोगों को विशेष रूप से बता दूं कि बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे यहाँ से विलुप्त हो रही है, इसे जिंदा लाने के लिए आप निश्चित रूप से जो है आप आगे बढ़ें। और निश्चित मैं ज़्यादातर प्रयास करता हूं, मैं अगर न्यूज़ सिलेक्शन होता है ना, उसमें अगर कहीं का भी एगो त्योहार कहा जाता है, मैं तुरंत उस पर एक्टिव हो जाता हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि जो लोक संस्कृति है ना, इसको डूबने नहीं देना है, इसको धूमिल नहीं करना है। यह विलुप्त होता जा रहा है, लेकिन विलुप्त और यह जो है विलुप्त होने चला है, लेकिन इसे विलुप्त होने नहीं देंगे, विलुप्त होने ही नहीं देंगे, हम आपको जानने ही नहीं देंगे, आप जाएंगे कैसे। <laughs> इसीलिए बाहर के लोग कहते हैं भाई बिहार में लोग अच्छा लिखते हैं, अजय प्रमोद जी लिखते हैं, अजय भी हमारे, कि बचपन चली गई, जबानी चली गई, दादी नानी की कहानी वो चली गई। क्या बात है।
दादी नानी का जो कहानी है ना, वो अगर आपके कानों में कभी भी एक बार भी अगर किसी दादी ने, किसी नानी ने, किसी मौसी ने, चाची ने आपको सुनाया है तो आप कितने भी बूढ़े हो जाएंगे, एक बार में अगर मैं आपको चर्चा कर दूं तो आपको वो याद आ जाएगा। आज जितने लोग भी लाइव में होंगे उनको बिल्कुल याद आ रहा होगा कि बचपन में उन्हें कौन कहानी सुनाता था। क्या मुझे भी याद आ जाता है। तो वो <laughs> प्रमोद जो है जी लिखते हैं, अजय प्रमोद यादव जी लिखते हैं कि आज जो है हमने पोस्ट किया और यह टॉपिक बन गया। जी बिल्कुल, मुझे नहीं मालूम रहता है कि मेरे टॉपिक पर किधर जाएगा, किस तरफ हम मुड़ेंगे, लेकिन मैं बिल्कुल प्रयास करता हूं। लिखते हैं वरुण जी नमस्कार, लगता है आज मैंने भी फेसबुक पर बचपन जवानी दादी नानी पर पोस्ट किया, सही है कि आप इसी तरह आज बात लाइव किया, अच्छा लगा, शुक्रिया। आप निश्चित रूप से अजय प्रमोद कुमार जी हैं और निश्चित रूप से आपकी ही बातें हो, लेकिन पता नहीं आज मुझे लोक संस्कृति पर बहुत ज़्यादा चर्चा करना ज़रूरी था। और जो हमारा एक फीचर चैनल है स्वीट साल्ट स्टोरी, इसको भी जाकर आप यूट्यूब पर देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और निश्चित रूप से आपको बेहद आनंद आएगा, क्योंकि इसके जो प्रस्तुति करता है ना ऋषभ मिश्रा कृष्णा, वो बेहद शानदार तरीके से समझाते हैं, तथ्यों को लेकर चलते हैं, वैज्ञानिक मापतौल पर भी उसे नापते हैं, उसके पीछे के कहानी को, कारणों को भी बताते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि कोई भी एक रिप्रेजेंटेटर आया या आई और मिथिलांचल के ही हो, कोई भी कहानी उसको आकर सुना दिया बस, नहीं, उसके तथ्यों को भी बताएं। हाँ, इसके बाद शुभम यादव लिखते हैं कि लोकगीत जिन्हें कोई एक व्यक्ति नहीं बुलका बल्कि लोक समाज अपनाता है। जी शुक्रिया। सामान्यतः लोक में प्रचलित, लोक द्वारा रचित और लोक के लिए लिखे गए गीतों को लोकगीत कहा जाता है। लोकगीतों का रचनाकार अपने व्यक्तित्व को लोक समर्पित कर देता है। आज के बेहतरीन एपिसोड के लिए GS NEWS टीम को हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं एवं बधाई। हमें अपने संस्कृति पर गर्व है। बिल्कुल शुभम यादव जी, शुक्रिया, शानदार आपने लिखा। हमें अपने संस्कृति पर गर्व है। बालक बालिकाओं के जन्मोत्सव, अच्छा शुरुआती हुआ है सोहर से, जरा सुन लीजिएगा, शुरुए में दिए हैं, शुरुआती शुरू किए हैं उसी से कि मुझे तो सबसे पहला अगर लोकगीत की जो खुशबू आती है ना, वो वहीं से आती है। जुग जुग जिया सुललनवा भवन माँ के भाग जागल हो, ललना लाल होई है फुलवा के भीतर मनवा में आस लागल हो। ये तो वहीं से शुरू होता है। जन्मोत्सव, मुंडन, पूजन, जनेऊ विवाह आदि अवसर पर गाए जाने वाले संस्कार गीत हैं सोहर, खिलौने, कोहबर। अरे भाई समूझ बनिया, अरे सही बात है, भूलिए गए हो, कोहबर तो हम भूलिए गए थे।
अच्छा कोई बात नहीं है, कोहबर तो अब बनता ही है। क्या कोहबर याद है कि अब विलुप्त हो गया? लेकिन मैं इसे संपूर्ण समाप्त नहीं कहूँगा। आज भी अपने परिवार में दादी नानी है जो आज भी सिंदूर से, रंग से शादी के समय जो है कोहबर बनाती हैं, वो अपने संस्कृति की पहचान है। वो दिया रखा जाता है कोहबर घर में। अभी के लड़कों को, अभी के युवक युवतियों को क्या मालूम होगा? उन्हें तो सिर्फ एक ही चीज मालूम होता है कि शादी के बाद एक ही चीज होता है कि लोग हनीमून पर जाते हैं, वो टूर करने जाते हैं, बस। लेकिन ऐसी बात नहीं है। आज भी हमारी लोक संस्कृति में, आज भी हमारे लोक संस्कृति में कोहबर बनाया जाता है। कहीं ना कहीं उस कोहबर को आप चित्र नहीं समझें, उसके पीछे की कहानी है। उसमें एक एक बनाया हुआ जो मूर्ता सुरता सब है ना, अपने भाषा में कहिए तो मूर्ते सुरता हम कहेंगे, कहा हम नाम नहीं जानते किसी को। अच्छा, लोग कह रहे हैं ब्याह नहीं हुआ इसीलिए नहीं जानते, ब्याह कीजिए सबका नाम जान जाइएगा। चलिए कोई बात नहीं है। आखिर वह कोहबर का क्या मतलब है, उसके पीछे की क्या कहानी है, आखिर वहाँ दिया क्यों जलाया जाता है, या कहाँ से प्रारंभ हुआ? कहीं ना कहीं यह लोक संस्कृति आपको बतलाता है कि आप किससे जुड़े हुए हैं। श्रीमान श्रीमती जी, जी बिल्कुल, सुश्री जी, मैं आपसे निवेदन करूँगा कि अपने बच्चों को, अपने अगली पीढ़ी को निश्चित रूप से आप बताइए कि यह क्या है, इसमें क्या होता है, कैसे होता है। कुमार चंदन जी शुक्रिया। Ritesh Kumar good evening sir, good evening. Shivshankar ji लिखते हैं कि आलू दुल्हा बैगन बराती नाचे गेन्हारी के साग है। अच्छा, आलू दुल्हा बैगन बराती नाचे गेन्हारी के साग है। अच्छा, लोकगीत बच्चा में बहुत गाते थे, क्या बात है। रितेश कुमार जय हो, शुक्रिया। और अच्छा, कुल्ला के दीपक होता है, चलिए हमको गीत तो नहीं आता है भाई। कुल्हा के दीपक, ये तो अमित बाबू लिख रहे हैं, अमित झा लिखे हैं भाई, शादीशुदा बाल बच्चेदार आदमी है तो उनको तो सब मालूम होगा ना ये कुल्ला पर के गीत हैं कि कहाँ के हैं। अभी के लोगों को सभ्यता संस्कृति भले उनको पता है, लेकिन लोक संस्कृति आपको बताना जिम्मेवारी है। तो आज मैं इस LIVE ANCHOR CHAT से आपसे दोनों हाथ जोड़कर आपसे मैं प्रार्थना करता हूँ, अपने लोक संस्कृति को बचाने के लिए, अपने लोक गीत को बचाने के लिए, अपने लोक नृत्य को बचाने के लिए, अपने लोक भाषा को बचाने के लिए हर राज्य अपने जोर लगाता है। हम बिहार के, झारखंड के, उत्तर प्रदेश के, दिल्ली के निश्चित रूप से अपनी संस्कृति बचाने के लिए आप भी आगे आएँ। अगर आपको आज का EPISODE अच्छा लगा तो निश्चित रूप से आप अपनी प्रतिक्रिया दें। अच्छा, अजय भैया लिखते हैं, अभी जाजी लिखते हैं कि कुलवा के दीपक, चलिए क्या होता है। अजय ब्रह्मो जी लिखते हैं आज तक का लाइव चैट में आज का लाइव बहुत ही सुंदर रहा, आज गाँव बचपन लोकगीत पर्व की याद आ गई, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। और मैं आप लोगों से एक विशेष विनती करूँगा।
दे दनादन लाइक सब भेज रहे हैं, सबों को बहुत बहुत धन्यवाद भाई। मैं आप लोगों से एक विशेष विनती करूंगा कि इस चीज को जिंदा रखने में आप भी आगे आएं, अपने अगली पीढ़ी को निश्चित रूप से बताएं। और जब ये आयोजन हो ना तो उसमें बताएं ये ये होता है, ये ये होता है। अरे भाई, दादी नानी हैं, आज सबको जाना है धरती पर से, सबको जाना है, लेकिन जाने से पहले तैयार कर देना है ना। अच्छा, एक चीज मैं आपको, एक हास्य है, कॉमेडी है, मैं चूंकि मेरा इंटरव्यू जो है एक घंटे का चलता है, LIVE ANCHOR CHAT एक घंटे का चलता है, मुझे आज तो छोड़कर जाने का मन ही नहीं कर रहा है। ललन झा जी भी लिखते हैं कि आज वरुण जी बहुत खुश हैं। वरुण जी खुश नहीं है, वरुण जी के मन लायक टॉपिक है और आपको भी बहुत मजा आ रहा है ना, इसीलिए तो निश्चित रूप से तो जितने भी मतलब, अच्छा एक चीज और मैं बताऊं आपको, पहले जो संबंध था वो अभी जो नहीं है ना, इसका भी यही एक सबसे बड़ा दोष है। एक एक यह भी है, यह भी एक बहुत बड़ी बात है। पहले जो संबंधों में मिठास थी ना, आज जो नहीं रही, इसमें भी यही एक सबसे बड़ा कारण है। तो आइए निश्चित रूप से हम अपने लोक संगीत को बढ़ाने के लिए, और रुपेश कुमार लिखते हैं कि हम लोग अपनी सभ्यता संस्कृति को भूलकर पश्चिमी की ओर बढ़ बढ़ तो रहे हैं भैया, बढ़ेंगे पूरा तब ना। आ गया Barunbabul, याद दिला दिया। अब रात भर सोइए, रात में आपको यही नींद आएगा, सिर्फ सॉरी नींद में आपको यही सब याद आएगा, चाहे वो पुरुष हो कि महिला हो, युवक हो कि युवतियां हो, जो भी हो, जिनका भी बचपन ऐसा गुजरा है ना, निश्चित रात में याद करेंगे। ललन झाजी सब तो गुल्लियों याद करेंगे, पुलियो डंटा सब। <laughs> और जितने भी लोग जुड़े हुए हैं ना, सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। काफी समय से मैं बातचीत कर रहा हूं। निश्चित रूप से आइए अब हम अपने लोक संस्कृति को संस्कृति को आगे बढ़ाने में भी अपना अहम योगदान दें। समाज में अच्छे चीजों का निर्माण हो और होता रहे। दादी नानी चली गई तो ऐसा नहीं है कि दादी नानी का पद चला गया, वो निश्चित रूप से अगले जनरेशन के लोग दादी नानी बढ़ेंगे बनेंगे। तो जो भी दादी नानी बनेंगी वो कहानी सुनाएंगी, उनको तो कहानी सुनाना है, क्यों। तो आज के लिए दीजिए इजाजत, और जितने लोग भी जुड़े हुए थे सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। कैसा लगा जरूर, और इसी वीडियो को कल सुबह सात बजे यूट्यूब पर भी देखिए, वहां भी अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। और अगर आपको लगता है कि इसमें और भी कुछ चीजों को जोड़ा जाए, नए नए टॉपिक को लाया जाए, तो हमें बताइए, हमें फोन तो कर लीजिए। मेरा संपर्क सूत्र है संतानवे जीरो अंठानवे चौरानवे एक सौ चौरानवे, nine seven zero nine eight nine four one nine four. आज LIVE ANCHOR CHAT में समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। अच्छा, सब जाने के मूड में नहीं है आज क्या? अरे समय तो अब समाप्त होना ही है। चलिए, आपको बचपन याद आया, इसके लिए भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद, आभार प्रकट करता हूं। फिर अगले दिन आएंगे नए टॉपिक के साथ, और इस टॉपिक में भी आएंगे निश्चित रूप से। अमित झा लिखते हैं बहुत सुंदर प्रस्तुति, शुक्रिया, धन्यवाद। सबों को गुड नाइट। एक बार मुझे मालूम है कि आज का वीडियो कुछ लोग दोबारा देखेंगे क्योंकि उनको अपना बचपन याद आएगा। क्या याद आएगा निश्चित रूप से। ललन झा जी बहुत बहुत धन्यवाद सबों को, शुक्रिया।